बड़ी खबर आप तक पहुंचा दें दर्शकों तक। Morena से बसपा प्रत्याशी Ramesh Chandra Garg ने Zee Madhya Pradesh Chhattisgarh से खास बातचीत की है। क्या कुछ उन्होंने कहा है, सुनाते हैं आपको एक बार।
Morena बहुत संवेदनशील लोकसभा सीट कही जाती है, लेकिन इस बार यहाँ पर त्रिकोणीय मुकाबला हो गया है, यानी पॉलिटिकल क्लाइमैक्स यहाँ पर देखा जा रहा है और bjp congress पार्टी की टेंशन हाई है। और जैसी यहाँ पर उमस मुझे मौसम में महसूस हो रही, वैसी ही पॉलिटिकल उमस भी है। बसपा के प्रत्याशी और एक रैली की बहुत ज्यादा चर्चा अब तक हो रही है। बसपा कैंडिडेट Ramesh Chandra Garg साहब मेरे साथ मौजूद है। सर, अब Morena में क्या देख रहे हैं? चुनाव प्रचार हो गया, आज तो वोटिंग की बारी है, जनता से टटोला होगा तो जनता क्या कह रही है, वोटर अब तक क्या समझ पाया?
देखो, अभी पाँच तारीख को हमने रोड शो किया था Morena में, कम से कम बीस हजार महिला पुरुषों ने जो रोड शो में भाग लिया। इतनी बड़ी रैली Morena के राजनीतिक इतिहास में आज तक कभी हुई नहीं है।
बीस हजार बहुत होते हैं सर।
बीस हजार पूरा बाजार भर गया था आदमियों से, इतनी बड़ी रैली थी। उसको लेकर के जो है थोड़ा सा अन्य पार्टियों में घबराहट हो गई। उसके बाद उन्होंने फालतू की रूमर ही उड़ाना शुरू कर दिया। कहीं तो कोई कहने लगे कि उन्होंने अपना कार्यालय बंद कर दिया है, जो कि पाँच तारीख को शाम को पाँच बजे के बाद ऑफिशियल बंद करना पड़ता है।
हम्म।
तो उन्होंने तो ये रूमर उड़ाना शुरू कर दिया, कार्यालय बंद कर दिया, बैनर उतर गए और भाजपा ज्वाइन कर ली, भाजपा के समर्थन में बैठ गए।
हम्म।
मतलब इस तरीका की फालतू की रूमरें जो कि चुनाव में उड़ा करती हैं वो भी शुरू हो गई। तो जन समुदाय चूंकि मेरे साथ है, इसलिए दोनों पार्टियों में बहुत घबराहट है।
अच्छा, मैं कई मतदान केंद्रों पे गया तो मतदान केंद्रों पर वोटरों की भीड़ सुबह सुबह से देखी जा रही है। इस बार वोटरों की इतनी भीड़ क्यों है?
हमारे जितने भी शहरी इलाके हैं, यहाँ पहले कभी चालीस पैंतालीस पचास परसेंट वोटिंग हुआ करती थी, अब की बार कम से कम अस्सी परसेंट वोटिंग होगी।
हम्म।
इतना उत्साह है सब शहरी इलाकों के लोगों में।
वजह वजह
वजह चूंकि पहली बार आज तक के देश के इतिहास में जब से लोकसभा के चुनाव शुरू हुए हैं, हमारे Morena श्योपुर संसदीय क्षेत्र से बनिया व्यापारी समाज के कैंडिडेट को पहली बार टिकट मिला है, इसलिए सब बनिया व्यापारी जितने भी रहते हैं शहरी इलाकों में, सब में बहुत उत्साह है।
हम्म। बड़े बड़े दिग्गज नेता आए यहाँ पर, चाहे bjp हो चाहे congress पार्टी के हो। Ramesh Chandra Garg साहब के लिए अड़चन तो नहीं कर गए?
देखो, बड़े बड़े नेताओं की भी रैली हुई, हमारे आदरणीय प्रधानमंत्री की रैली में आधी कुर्सियां खाली पड़ी थी।
हम्म।
हमारे यहाँ हमारी राष्ट्रीय अध्यक्ष आई जो है बहन मायावती जी, उनके यहाँ कुर्सियाँ भरी हुई थी, उसके बाद में भी गैदरिंग खड़ी हुई थी।
हम्म।
तो अभी हमारे यहाँ माननीय मुख्यमंत्री जी ने रोड शो किया तो उनकी रोड शो में पाँच सौ आदमी पब्लिक के थे और पाँच छः सौ आदमी पुलिस के थे, जबकि हमारे रोड शो में बीस हज़ार आदमी पब्लिक के थे।
हम्म।
तो इन सब चीज़ों से आप अंदाज लगा सकते हो कि क्या स्थिति है।
अच्छा, अब प्रशासन क्या व्यवस्था बेहतर है, चुस्त दुरुस्त है? क्योंकि यहाँ पर कई बार बूथ कैप्चरिंग जैसी घटनाएं सामने आई हैं विगत इलेक्शन में।
प्रशासन ने अब की बार पहली बार हमारे यहाँ के राजनीतिक चुनाव के इतिहास में ऐसा जोरदार काम किया है, पता नहीं जाने क्या घबराहट है उनके मन में कि शहर के जहाँ पे हमारे व्यापारी लोग रहते हैं उस क्षेत्रों को जो है जैसे पंचायती धर्मशाला है, जीवाजीगंज है, अति संवेदनशील घोषित कर दिया है और एक्स्ट्रा मिलिट्री फोर्स लगा दिए शहरों में।
हाँ।
और जबकि जो अति संवेदनशील ग्रामीण इलाके हैं जहाँ हर चुनाव में ऊधम होता है, वहाँ नॉर्मल पुलिस लगी हुई जिससे वो अपने आराम से अपने हिसाब से वोटिंग कर लें।
हाँ। हाँ। ऐसा क्यों है? ऐसा क्यों?
और अब की बार सबको डर ये बैठ गया है कि बनिया व्यापारी समाज का वोट पूरा बहुजन समाज पार्टी को जाना है। तो
यानी शहर संवेदनशील बना दिया और गांव में एकदम सन्नाटा है।
हाँ, गांवों को आज़ाद छोड़ दिया है जहाँ पे वो अपने हिसाब से वोटिंग कर लें, और शहर को हमारे जो है जो बनिया व्यापारी रहते हैं या शांत प्रिय लोग रहते हैं वो तो उन क्षेत्रों को अति संवेदनशील बना दिया है जिससे कि उनको व्यवधान पैदा करके वोटिंग की परसेंटेज ज़्यादा ना हो पावे।
हम्म। कई बार मैंने देखा विधानसभा चुनाव को भी मैंने कवर किया है, Morena ग्वालियर इस पूरे एरिया, कई जगह कई जगह बूथ कैप्चरिंग भी हुई है। तो ऐसा कोई डर तो नहीं सता रहा है कि प्रशासन की कई खामी के चलते?
देखो, अब की बार जो सारी घटना है, एक हमारे यहाँ दिमनी क्षेत्र में जब विधानसभा का चुनाव हुआ था वहाँ पे ये सब कुछ हुआ था, लोगों को वोट नहीं डाले गए, डालने दिए गए, लोग वहाँ पोलिंग बूथों पे पहुँचने नहीं दिए गए, ये सब तरीका की घटनाएं हुई थी।
हम्म। हम्म।
और हमारा तो ये ऐसा क्षेत्र है जहाँ होता है, हर चुनाव में होता है। कई बार तो इस, इतना भी हो जाता है कि इनकाउंटर हो गए, लोग मारे भी जाते हैं।
वोटिंग के लिए तैयार है?
बिल्कुल, सबसे पहले जाने के लिए।
इस बार, इस बार क्या एक्साइटमेंट है, अलग क्या है इस बार?
बहुत कुछ अलग है, बहुत ज़्यादा अलग है।
हम्म।
ये मेरे फादर इन लॉ है।
अच्छा।
हाँ, तो फिर सबसे बड़ा एक्साइटमेंट तो ये है।
हम्म।
और फिर आगे अब Morena का भविष्य दिख रहा है, हमारी निश-, जीत निश्चित है।
हम्म।
तो उसके बाद हमें दिख रहा है कि यहाँ पर जो बदलाव होगा उसके लिए हम बहुत एक्साइटेड हैं।
प्रचार के लिए जब आप निकले होंगे तो महिलाएं क्या कह रही हैं इस बार? आधी आबादी के मन में क्या चल रहा है?
आप मानेंगे, हम जहाँ भी प्रचार के लिए गए हैं हमें सब महिलाओं ने ये बोला है कि आपको नहीं देंगे तो किसको देंगे वोट, हमें Morena में बदलाव चाहिए और आप निश्चित रहिए हम आपको वोट देंगे।
रीजन क्या मान रही है जनता?
क्योंकि पिताजी को सब अच्छे से बहुत जानते हैं, इनकी एक इमेज बहुत सालों से यहाँ पर लोग जानते हैं, इनका कार्य लोगों ने देखा है, बिना किसी पोस्ट पे इन्होंने जो कार्य किया है हर क्षेत्र में वो हर जनता को पता है, हमें बताने की ज़रूरत नहीं है।
एग्जैक्टली, आप देखेंगे तो चुनावी मैदान है Morena का, वो बहुत क्लाइमैक्स वाला हो गया है और ये बहुत संवेदनशील एरिया माना जाता है। वोटर तैयार है और इसके अलावा कुछ ही देर में जो मतदान केंद्र है वहां पर वोटिंग की शुरुआत हो जाएगी। लेकिन बसपा कैंडिडेट Ramesh Chandra Garg ने निशाना साधा है और कहा है कि शहर के जो मतदान केंद्र है वो संवेदनशील घोषित कर दिए, जबकि गांव में व्यवस्था उतनी दुरुस्त नहीं है।